Hello students, welcome to meniit. आज की जो वीडियो है इसके अंदर हम जो है रोटेशन चैप्टर के कुछ सवाल जो है सॉल्व करने वाले हैं। ये एक ऐसा चैप्टर है जिससे बहुत सारे जो बच्चे हैं डरते हैं। पहली चीज़, अगर फिजिक्स से प्यार करते हो तो मैकेनिक्स से ज़रूर प्यार करो, because eleventh का जो स्टार्टिंग का पोर्शन है आपका मैकेनिक्स, उसके अंदर जो आपने कॉन्सेप्ट्स अपने बिल्कुल सॉलिड कर लिए होते हैं, ये डेफिनेटली आपकी ट्वेल्थ की फिजिक्स में भी यूज आते हैं। तो रोटेशन चैप्टर जो है ना, बड़ा कॉन्सेप्चुअल चैप्टर है, इससे डरना नहीं है। आज मैं कुछ ऐसे क्वेश्चंस के बारे में बात करूंगा जो लास्ट ईयर jee main के अंदर आए थे एंड ये जो है एनर्जी के ऊपर बेस्ड है। कैसे कोई भी ऑब्जेक्ट अगर रोल कर रहा है, कोलाइड कर रहा है, या फिर रोल करते करते उसकी वेलोसिटी कम हो जा रही है, energy conservation वहां पे लग रहा है, तो ऐसे सवालों को कैसे सॉल्व किया जाता है। बहुत सारे बच्चे, अगेन मैं बोलूँगा, जो इससे डरते हैं, प्लीज़ समझने की कोशिश करना। मैं आपके लिए और भी फ्यूचर में वीडियो इससे रिलेटेड लेके आऊँगा कि ऐसे क्वेश्चंस को जो है छोड़ना नहीं है। यही जो क्वेश्चंस हैं बहुत स्कोरिंग होते हैं एंड आपको हेल्प करने वाले हैं। So let's start this session. I welcome all of you here. तो यूट्यूब की जो हमारी रिवीजन सीरीज है JEE Main PYQ plus concept revision series, Nirbhay series for JEE, NEET के लिए भी जो है उमंग सीरीज आप लोग के लिए चल रही है। दोनों ही आपको इस चैनल पे जो है डेली इवनिंग में यहाँ पर मिला करेंगे हमारे वीडियोस जो हम आपके लिए बनाते हैं यहाँ पर। आइए let's start this session. देखो, लास्ट ईयर जो है jee main के अंदर रोटेशन का एक क्वेश्चन पूछा गया था, थर्टी जनवरी 2023 शिफ्ट टू। कैसे क्रैक करना है इस सवाल को, क्या करना है। ऐसे में देखो क्या है ना, मैं उन सब बच्चों की भी हेल्प करना चाहूंगा जो इस प्रॉब्लम से जूझ रहे होते हैं कि सर प्रॉब्लम स्टार्ट कैसे करनी है। We are able to read the problem but we are not able to figure out that what we need to do in this problem. So let's start this problem. A uniform disc of mass 0.5 kg and radius r is projected with velocity 18. तो एक डिस्क को ऐसे प्रोजेक्ट कर दिया गया है यहाँ पे। At t is equals to 0 on a rough horizontal surface, it starts off with a pure sliding motion. तो इनिशियली स्टार्टिंग में सिर्फ स्लाइडिंग थी, यहाँ पर रोलिंग नहीं थी। After 2 seconds it acquires a pure rolling motion. ठीक है, रोल करने लग गई यहाँ पे। The total kinetic energy of the disc after 2 second will be, तो 2 सेकंड के बाद इसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी ये पूछा गया है। अब देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज, अगर आप रोटेशन चैप्टर पढ़ रहे हो, कोई चीज प्योर रोलिंग कर रही है यहाँ पर, तो सिर्फ काइनेटिक एनर्जी ट्रांसलेशन की तो होगी नहीं, ट्रांसलेशन प्लस रोलिंग दोनों की काइनेटिक एनर्जी होगी। तो सबसे पहले काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला समझ लीजिए। This is due to the translation and this is due to the rotation. अब देखो सवाल को कैसे क्रैक कर रहे हैं यहाँ पे। जैसे ही आपने इसे ऐसे सरफेस पे स्लाइड करते हुए आगे फेंका, आप समझ सकते हैं यहाँ पर थोड़ा कलर चेंज कर लिया जाए यहाँ पे, पीछे की तरफ एक फ्रिक्शन लगेगा। सर पीछे ही क्यों लगा, समझना इस चीज को। अगर यहां पर रोलिंग करानी है तो इसका मतलब एंगुलर वेलोसिटी आनी पड़ेगी। अगर एंगुलर वेलोसिटी आएगी तो कोई टॉर्क होना पड़ेगा जो इसे एंगुलर वेलोसिटी को प्रोवाइड करे, ठीक है। तो आप देखना यहां पर R cross F and omega का डायरेक्शन सेम है। देखो ये छोटी छोटी बातें पर बहुत इंपॉर्टेंट है समझने के लिए। यहाँ पे रेडियस है ना, R cross F in the inward direction, omega ऐसे हाथ रोटेट करो उस डायरेक्शन में, also in the inward direction, both omega and R cross F in the same direction. इसका मतलब हमने फ्रिक्शन सही माना है, बिकॉज फ्रिक्शन के टॉर्क से ही तो यहां पर ओमेगा आएगा। अब देखो आगे क्या करना है इस सवाल के अंदर। सबसे पहले force is equals to mass into acceleration, सिर्फ एक फोर्स लग रहा है यहाँ पे। सर फोर्स कितना होगा यहाँ पर, frictional force mu into normal reaction. Normal reaction कितना होता है, mg, acceleration is mu g. क्या प्रॉब्लम में म्यू दे रखा है, पॉइंट थ्री, जी टेन मल्टीप्लाई करो थ्री। हमें पता चल गया इसका acceleration three metre per second square है। But this is a very simple thing, ये कॉमन सेंस है कि फ्रिक्शन पीछे है तो एक्सेलरेशन भी बैकवर्ड डायरेक्शन में होगा, ऑब्जेक्ट रिटार्ड करेगा। What will be the velocity of the object after two second, check कर लेते हैं simple equations of motion. Final velocity is unknown sir, initial is given as eighteen. आइए डेटा डालते हैं, एटीन, पॉजिटिव मत ले लेना acceleration, velocity and acceleration opposite direction में है, ठीक है। ट्वेल्व मीटर पर सेकंड वेलोसिटी हो जाएगी इसकी। अब आगे क्या करूं यहां पर सर, अब कुछ करना ही नहीं है आपको। अब आपको डायरेक्ट काइनेटिक एनर्जी लिखनी है यहां पर। What is the value of kinetic energy, half m v square plus half I omega square. Half m v square अभी एज इट इज रखा। What is this I? Moment of inertia. What is the value of moment of inertia of a disc? M R square by two. तो यहां पे लिख लेते हैं M R square by two. अब देखो एक और छोटी छोटी मगर मोटी बात है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, V is equal to omega R. Sir ये क्या हमेशा लगता है? नहीं, हमेशा नहीं लगता है। This is only valid for the pure rolling condition. उन्होंने सवाल में दिया है हमें कि ये प्योर रोलिंग कर रहा है, तो यूज कर लेते हैं। Omega is V by R, square कर दो बच्चों, क्या आ रहा है, M V square by two, M V square by four, three M V square by four. Yes dear, आपका आंसर आ चुका है। डेटा डालना है बस यहाँ पे। मास कितना था, हाफ, फाइनल वेलोसिटी कितनी थी, ट्वेल्व, ठीक है।
12 का स्क्वायर, ठीक है। अगर मैं देखता हूँ यहाँ पर 72 और इससे देखता हूँ तो 18, 54, यही सही आंसर होगा इसका। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर that the total kinetic energy of the disc after 2 second will be 54 joule. इस तरह से आपको ये प्रॉब्लम को सॉल्व करना था। I hope you are able to understand that rotation is not a difficult topic. Techniques आनी चाहिए, इसको समझना बहुत जरूरी है। इस सवाल को देखते हैं यहाँ पर अगेन फर्स्ट फेब 2023 शिफ्ट 1। मैं डेलिबरेटली आपके लिए जो है लास्ट ईयर के JEE Main phase 1 attempt के क्वेश्चंस लेके आया हूँ। उसका बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है, फेज 1 ही बहुत जल्दी दोबारा आने वाला है, तो let me contribute more in the particular direction जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहे। तो देखो इस सवाल के अंदर बोला गया है solid cylinder is release from rest from the top of an inclined plane of inclination 30 degree and length is 60 centimeter. If the cylinder rolls without slipping, its speed upon reaching, तो स्पीड कितनी हो जाएगी नीचे पहुंचने पे, ये पूछा गया है। अब ऐसे सवालों को कैसे करना है बच्चों, आपको पता है यहाँ पर जब बोला गया है तो उन्होंने बोला है कंटिन्यूसली सिलेंडर जो है रोल कर रहा है विदाउट स्लिपिंग के, सफिशिएंट होगा यहाँ पर रोलिंग के लिए सारी चीजें। अब देखो ऐसे सवालों में एक ही तरीका होता है, जब आपने क्लास के अंदर ऐसे क्वेश्चंस किए होंगे, अगर नहीं भी किए होंगे तो मैं आपको थोड़ा हेल्प करता हूँ यहाँ पर। ऐसे क्वेश्चंस को हमेशा जनरली energy conservation से करा जाता है। अब सोचो यहाँ पर हुआ क्या, अगर ये किसी हाइट पे रखा हुआ है तो इसके अंदर ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी है, हाइट एच ऊपर है, किसी भी हाइट एच पे ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी कितनी होती है, एमजीएच। जब ये नीचे आ जाएगा यहां पर ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी लॉस हो जाएगी और ये कहां जाएगी, काइनेटिक एनर्जी में। काइनेटिक एनर्जी भी दो टाइप की है यहां पर, कौन सी, translational kinetic energy and rotational kinetic energy. अब क्या करूं सर, मास जो है अभी मत काटो, लिखा रहने दो, ये भी एज इट इज रहने दो। Moment of inertia, solid cylinder, what is the value of moment of inertia of a solid cylinder? Solid cylinder का बच्चों होता है M R square by two. अब देखो ये तो याद करने पड़ेंगे ही। अगेन बोला है दैट विदाउट स्लिपिंग आ रहा है, विदाउट स्लिपिंग मतलब प्योर रोलिंग, प्योर रोलिंग मतलब ये कंडीशन ध्यान रखना हमेशा, v is equals to omega r for pure rolling and acceleration is equals to alpha r for pure rolling. ठीक है, तो अभी क्या करते हैं, ओमेगा को यहां पर रिप्लेस कर देते हैं v square by r square, काटो काटो, mgh is equals to mv square by 2 plus mv square by 4, कितना होगा three M V square by four. देखो पिछला क्वेश्चन और ये क्वेश्चन कितना सिमिलर लग रहा है, तो क्या निकल के आया, G H is equals to three V square by four. Data डालते हैं, what is value of g, 10, what is value of height, 60 मत ले लेना, ठीक है, हाइट कितनी है 60, तो आपका यहाँ पर हाइपोटेनस है ना, ये परपेंडिकुलर है, तो अपन लिखेंगे 60 को पहले कन्वर्ट करो मीटर में और साइन 30, ये है हाइट। जी की वैल्यू कितनी है 10, तो इंटू 10 भी कर देता हूं।
ये कितना हुआ? साइन थर्टी कितना होता है? Half, six by two is three, three is equal to three v square by four, v square is four, so v is equal to two, है ना बेसिक सवाल। That is how we can do this problem. इसका आंसर जो है बच्चों यहाँ पर टू निकल के आता है। That's how we can do this problem. आओ एक और प्रॉब्लम देखते हैं रोटेशन की। कुल मिला के उद्देश्य ये है कि आपको रोटेशन का डर खत्म करना है। रोटेशन एक ऐसा चैप्टर है जो अगर सिक्वेंशियली पढ़ा जाए तो इसको करने में बहुत मजा आता है, ठीक है। Then a thin uniform rod of length two metre, length दे रखी है, क्रॉस सेक्शन एरिया दे रखा है, डेंसिटी दे रखी है, rotated about an axis passing through the centre. So एक रॉड है बच्चों, उसको इस एक्सिस के अराउंड हमने कुछ एंगुलर वेलोसिटी दी है यहाँ पर। Then what is defined further here, passing through the center and perpendicular to its length with angular velocity omega. If value of omega in terms of its rotational kinetic energy is, ठीक है, तो यहाँ पर रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी बोला है यहाँ पर। Now what is rotational kinetic energy? Half I omega square. Sir आप हाफ एम वी स्क्वायर क्यों नहीं ऐड कर रहे? अरे बच्चों ये ट्रांसलेट थोड़ी कर रही है, ये सिर्फ रॉड है, ये ऐसे जो अपना सेंटर है उसके अक्रॉस वहीं घूम रही है, तो ट्रांसलेशन क्यों डालेंगे हम, सिर्फ रोटेशन यहां पर यूज करेंगे। तो रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी को ई जो है कहा गया है। नाउ अगेन याद कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अगर एक रॉड है उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया अगर उसकी सेंट्रल एक्सिस के अक्रॉस निकालता हूं तो M L square by twelve. What should I write for omega square? कुछ मत लिखो बिकॉज वही तो पूछा है, ओमेगा स्क्वायर ही रहने दो। 24 इधर गया, 24 E divide by M L square, ये आपका हुआ ओमेगा स्क्वायर, बट मैं तो रूट में लिख दूंगा, आगे answer, but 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 convert करना है, let us convert. 24 E as it is. Mass क्या होता है? डेंसिटी इनटू वॉल्यूम। वॉल्यूम क्या होता है रॉड का? A into L, L square already है। क्या कोई डेटा गिवन है यहाँ पे? देखते हैं अभी। सर डेंसिटी तो अननोन है, एरिया भी अननोन है, लेंथ 2 मीटर दे रखा है, तो 2 मीटर का जो क्यूब करेंगे वो 8 हो जाएगा बच्चों। Yes, we are very close to the answer. Three E divide by D. So basically अगर यहाँ पर अल्फा अननोन है तो आपका जो अल्फा है वो उसकी वैल्यू 3 हो जाती है यहाँ पर। So the answer for this question is कि ये जो क्वेश्चन हमने आपके यहाँ पर स्क्रीन पे किया है इसका आंसर हो जाता है अल्फा इज इक्वल्स टू 3, ठीक है। That's how we need to do this problem. So I hope आपको जो है ये क्वेश्चंस जो है समझ में आए होंगे। Again if you want to understand some other topics also, अगर आपको किसी चीज़ में प्रॉब्लम हो रही है एंड अगर आप चाहते हैं कि हम आपको उसके अंदर और अच्छे तरीके से इस तरह के वीडियो बना सके और हेल्प कर सके, so do let us know by commenting below this video. बताइए हमें कि हम किस तरह से आपकी और हेल्प कर सकते हैं। थैंक यू बच्चों।